मिला है न यह सिंप्लेस्ट रेसो मिला है अगर इसी को हम लोग फॉर्मला बना जेंगे तो हमारा बन जाएगा एम्पेरिकल फॉर्मला जैसे की C और H कितना होजेगा 2 और O चैनल मेण हम वाला सूर्ज मतो हम ए टॉओור्म मैट्स वाला बना सूर ढया प्रूर्मॉ जैंक तोड हम देनाल जाय हらले अब आप एक फॉर्मला जो कि हम लोग को सिंपल होल नंबर रेसो देता है कोई भी इसमें तो अगर हम लोग यहां पे एक्जामपल लेंगे तो आपको जादे अच्छे समझेगा क्योंकि एम्पेरिकल फॉर्मला डेफिनेशन में से इतनी अच्छे से नहीं समझता है तो अभी मैं यहां पर ले रहा हूं इससे आप लोगोंको एम्पेरिकल फॉर्मला असानी से समझ में आजएगा जैसे मैं ग्लुकोश का मॉलेकूल के जो तो वह मॉल्यक्यूल का कंपाउंड का होता है C6H12O6 तो यहां पर अगर हम लोग कारबन का और हाइडोजन का और ऑक्सीजन का जो रेसो देखेंगे तो है 6 is 2 12 is 2 6 तो अगर हम लोग को इसको सेंपलेस फ़र्म में करना होगा तो जैसे कि मैंस में हम लोग रेसों को क्या करते हैं सिंपलेस फ़र्म में तो यह पूरे 6 के टेवल में जारे तो मैं 6 से सब को डिवाइड कर दोंगा तो क्या होजएगा 6 166 तूजा 12 और 6 1 जा 6 तो अगर हम लोग को यह देशो मिला है empirical formula अगर मैं एक और compound लूँ जैसे कि बहुत पर क्या होते हैं कि empirical formula और molecular formula सेमी हो जाता है तो वो कैसे जैसे कि मैं यहाँ पे अगर CH4 लूँ तो यहाँ पे carbon का जो रेसो है 1 है और hydrogen का 4 है तो 1,4 का जो simplest ratio होगा वो भी 1 is to 40 होगा तो इसका जो empirical formula होगा वो CH4 होगा तो I hope आपको empirical formula समझा तो अभी जो हम लोग पढ़ेंगे इसके बाद वो होगा molecular formula तो molecular formula का अगर हम लोग definition देखेंगे तो definition कुछ ऐसा दिया है the formula which gives actual number of atom of various elements present in one molecule of compound मतलब जो formula होगा ना उसमें जो जितने बी number of atom present होगे वो actual figure हम लोगो दिया होगा जिसके पिछला example मैंने लिया था तो उसमें क्या glucose का था ना जिससे C6H12O6 तो वो actual number of figure है अभी मैं और कुछ example लेता तो आपको आच्छे समझेगा तो जैसे कि मैंने पहले तो ग्लुकोस का एक्जामपल लिया था अभी जैसे कुछ और एक्जामपल है जैसे मैं मीथेन का जो मॉल्यकुल होता है वो होता है CH4 तो इससे हम लोग क्या पता चलता है कि एक मीथेन के compound में मतलब कारवन का एक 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 होता है और हाड्रोजन का प्रेजन प्रेजन के एक प्रेजन नंबर प्रेजन इसलिए जो एकश्यूल नंबर ऑफ्रेजन है इसलिए फोमला है इसको हम लोग मीथे molecular formula similarly यह ch4 जो है यह भी क्या है molecular formula है methane का इससे पहले का जो मैंने example लिया था तो उसमें मैंने empirical बता है क्योंकि वहाँ पर हम लोग सिंप्लेस फॉर्म ले रहे थे लेकिन यहाँ पर हम लोग बहुत साथ लोग बलेंगे सार यह तो ch4 और h2 हो दोनों का तो same ही मतलब molecular हो दोनों same हो तो कोई और compound का बता हो जैसे कि मैं यहाँ पर अगर ethane का लूँ तो ethane का formula क्या होता है c2 h6 यह क्या है ethane तो यहाँ पर अगर हम लोग इसको simplest form में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा 2 और 6 है तो यह जो रेसो है यह actual number of element का है तो यह क्या हो जाएगा यह molecular formula हो जाएगा इथन का और वहीं अगर हम लोग इसको जो रेसो इसको simplest form में करें जैसे 2 के table में 2 बन जा करता है और यह 3 जा तो ch3 यह जो compound होगा यह होगा हमारा empirical formula यह जो formula है और यह जो उपर वाला formula है वह है molecular formula तो आई हूप आपको अभी तक मतलब molecular formula और empirical formula में जो big difference है वह समझ गया होगा अच्छे से और आपको कोई difficulty नहीं है तो अब हम पढ़ेंगे relation between molecular and empirical formula मतलब दोनों formula में कुछ तो relation हो गई न तो यह पे भी टेम्स-अअफ एंफ ऑफ एंपेरिकल योटा होता है तो अगर हम लोग kita यह पे अंपेरिकल फोटा होगा तो हम लोग उसने molecular formula सकते से इम्लेरली molecular formula पता होगा तो हम लोग उसने empirical formula भी निकाल सकते, लेकिन दोनों में से कोई भी formula निकालने के लिए, हम लोग को यहाँ पे जो n दिया है n यह n हम लोग को पता होना चैक तो n हम लोग कैसे निकाल लिंगे तो n का जो formula होता है, molecular formula इतम अपोन का अपोन empirical formula से अमल्हों मिल जाएगा और तो हम लोग लोग उसको निकाल सकते हैं अभी हम लोगे हैं मौव करते और बहुत साथ यहाँ पर को पर स्च्रीन पर कुस्टन देख रहे हो तो यह संदे आप पर्सेंटेज ऑफ कारवन दिये और नैट्रोजन दिया इसके साथ वेपर डेंसिटी यह क्यूद यह हम लोगे तो कभी भी ऐसे पर्सेंटीज जब नहीं दिया होता है तो यहां पर बीन हम लोग जो यहां पे जो ऐलिमेंट करेंगे आक्षिजन निकालने के लिए हम लोग 100 में से बागी सारे पर्सेंटेश को एड़ करके शब्ट्रक्ट कर देंगे जिससे यहां पर कारवन का दिया है 40. 40.65 और इसके बाद हम लोग को दिया है hydrogen का दिया है 8.55 और इसके बाद हम लोग को nitrogen का दिया है तो वह दिया है 23.77 तो अभी हम लोग इसको यहां पर एड करेंगे तो क्या होगा यह 100 माइनस और 75 12 और 5 17 का हो जाएगा यहां पर 7 कैरी 1 फिर 75 12 और 6 818 और कितना हो जाए 19 19 का 9 कैरी 1 8 3 11 12 का 2 कैरी 1 54 261 कितना हो जाएगा 7 तो यहां पर हम लोग को थोड़ा साथ लिखने में मतलब प्रॉब्लम हो रहा है तो हम लोग इसको नीचे लिख लेते तो 100-72.97 जब हम लोग इसको माइनस करेंगे तो जो हम लोग को यहां पर आंसर आएगा वो आएगा 27.03 तो हम लोग को यहाँ पर oxygen का percentage मिल गया वो कतना मिला 27.03 तो अभी यहाँ पर oxygen के percentage मिलने के बाद हम लोग सभी atom जो भी atom आटम हम लोग दिया होगा नदो तो कैसे निकालेंगे तो अभी हम लोग को तो यहां पर लोग देखते हैं कोई क्वैंट से निकलेंगे तो इसको जो परसेंटेज हम लोग को दीया होता है उसको एक मास से डिवाइड करते हैं तो कारभन का जो परसेंटेज दीए वह हम लोगो दिया है तो जब हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो हम लोग को आंसर जो आएगा वह आएगा 3.38 और इसी के साथ फिर हम लोग हैड्रोजन का यहां पर निकालेंगे तो हैड्रोजन का कितना परसेंद एट पॉइंट फाइफ है उसका कितना आएगा 8.55 यह आएगा इसके वाद हम हम लोग नाइट्रोजन का देखेंगे तो नाइट्रोजन का जो हम लोग को पर्सेंटेज दिया है वो दिया है 23.72 तो उसको हम लोग जब नाट्रोजन का जो टॉइंट होता है 14 उससे डिवाइड करेंगे तो आंसर आएगा 1.69 इसके बाद हम लोग यहां पर ऑक्सीजन का देखेंगे तो ऑक्सिजन का जो हम लोग को मतले मिला है वो मिला 27.03 इसको हम लोग जब 16 से डिवाइड करेंगे तो इसका जो भी आता है एटोमिक रेसो 1.69 आता है तो यहां पर कारबन का एटोमिक रेसो हम लोग कितना मिला 3.36 हाइडोजन का 8.55 नाइडोजन 1.69 और यहां पर मिला ऑक्सिजन का 1.69 तो इसमें जो सबसे छोटा होता है ना जैसे यहां पर क्या है 1.69 तो इसको हम लोग यूज करेंगे simplest ratio find करने के लिए अभी simplest ratio कैसे find करते तो उसको हम लोग अभी यहां पर देखते तो simplest ratio के लिए जो भी हम लोग को atomic ratio रहेगा सभी को हम लोग जो सबसे small वाला हम लोग ने consider किया था ना 1.69 उससे हम लोग डिवाइड करेंगे तो जैसे carbon का simplest ratio के लिए हम लोग को डिवाइड करना पड़ेगा 3.38 को 1.69 से जब हम लोग इसको डिवाइड करते तो अप्रोक्सिमेटली जो आंसर आता हुआता है 2 इसका hydrogen के लिए 8.55 को हम लोग डिवाइड करेंगे 1.69 से तो यहां पे जो आंसर आत 5100 हम लोग ने कलती से यहां पर लिखते हैं तो यह लीटांगी het कितना निकलेगा वन अभी यहां पे कारण का कितना टू एलिमेंट हायड । नायर घ्यक और ऑक्सीजन का विन यह तो जब दिशे को लोग एक्षपाइब लीग सकते जैसे टू एच फा एन और ओ क्योंकि एम्पेरिकल फासे तो ही यहां पर क्या ज़िए ऑ तो C2, H5, N और O, यह जो हम लोग को मिला है फार्मूला, यह हम लोग को empirical formula मिला है अबी यह empirical formula से हम लोग molecular formula find करने की कोशिस करेंगे और find कर भी लेंगे तो molecular formula के लिए हम लोग को पहले तो यह empirical formula यहाँ पे लिख लेते हैं, हम लोग कितना मिला था C2 2 एत्र भाइब क्या मिला था एम्पै्बरिगल फ्रॉमॉला रंफ लोग हम लोग को लोग है है और भी हम लोग को मौलेकुला फॉर्मला चीह तो उसके लिए सबसे पहले सो आप आप थैए क्योंकि मॉलेक। प्रवन का होता है 12 नाइट्रोजन का फॉर्टीन इंट्रोजन का फॉर्टीन इंट्रोजन और ऑक्सिजन का 16-1 क्योंकि एक ऑक्सिजन ए तो यह हम लोग करेंगे तो टूएल तूजा कितना होज़ेगा 24 फाइव वन जा फाई और 14 वंजा 14 और 16 वंजा 16 जब हम लोग पूरे को add करेंगे तो यहाँ पर 24 प्लस 5 प्लस 14 प्लस 16 तो यह कितना हो जाएगा इसका answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा 59 तो हम लोग को empirical formula mass कितना मिला 59 अभी हम लोग को catchy molecular formula mass ताकि हम लोग उससे n निकाल सकें तो अभी हम लोग क् वह कैसे हम लोग क्वेश्चन में वेपर देंसिटी दिया हुआ था अभी आप लोग स्किन पर भी देख रहे हो तो यहां पर हम लोग को जो वेपर देंसिटी दिया है ना वह हम लोग को इसी के मतलब दिया है और किसी को पता है यहां पर देंसिटी होता तो फायंगे अधिश्य मन्होंट को जो जो आंसर मिले गांक मेस ब tęट्स कितना में 59 अभी हम लोग को कितना मिला था 59 अभी हम लोग को निकाल लेंगे तो अन क्या हो जाएगा यहां पे 59 upon 59 क्योंकि दोनों 15 यह हैं तो इस कांसर कितना को फॉर्मला मिला था और molecular formula दोनों के दोनों same ही है क्योंकि n यहाँ पर क्या same और हम लोगों formula में n से multiply करते हैं तो जब यहाँ पर जैसे मैं empirical formula कहाँ C2H5NO जब मैं इसको 1 से multiply करूँगा तो हम लोग को यही answer मिलेगा तो इसलिए यही हमारा molecular formula है आपको यह समसमझा लेकिन हम लोग एक एक स्टेप से करेंगे तो काफी असानी से हो जाते हैं तो हमारा आज का लेक्षर यहीं पर करते और नेक्स लेक्षर में हम लोग पढ़ेंगे आज है सरिक्राइब दिन मुझा है जाओ अब भाष बजाएँ है है उसलिए यह शच्छा शा क्ववार मिले लिजए जसाष्माली आजएगड, शहीं ब बलोश्या उख्रके प्रेlaw जिंव का जाहूं जंलाले विविस्चा Theittures